नबस्ते है जी दहरेवान हिलिंग साइंस से मैं हूँ दहरेवान आपका अपना हिलिंग मास्टर दोस्तों आज हम बायू मुद्रा की चार्चा करेंगे बायू मुद्रा शरीर में जो बायू तत्त होती है उसके बारे में हम उसमें बात करते हैं हमारा श्रेर 5 element यानि कि 5 महाभूतों से 5 सत्वों से मिलके बना होता है आपको पता ही है फिर यह बताता हूं अगरी आगाश वायू पृत्वी और जल हमने सारे तत्वों के बारे में चर्चा की है और आज हम चर्चा करने वाले हैं वायू तत्वों को वायू तत्वों अगर हमारे श्रेर में जादा हो जाए या वायू तत्वों की कमी हो जाए तो कैसे हमारी आध्यात्मी गुर्चा गिरने लगती है और कैसे हम अपने आध्यात्मी गुर्चा में स्टक हो जाते हैं वायू तत्वों हमारे आध्यात्मी गुर्चा को उपर साइन्स में ध्यान, योग, जब, हवन, तब जब भी हम इस तरह की क्रियाएं करते हैं अपने जीवन में, कि जब हमें अध्यात्मिक में और उचा उठना होता है, तो उस कंडिशन में हमें हर तत्व का पूरा सहरा चाहिए, वायू तत्व ना केवल आपके अध्यात्मिक जी जैसा की आप जानते हैं, कि आप प्राणों को ही गहन करते हैं, प्राणों को ही छोड़ते हैं, तो भायू आपके नाक से आपके अंदर आती हैं और श्रीर को साफ करके बाहर चलिक जाती है अब विज्ञान इसे oxygen या carbon dioxide के नजरी से समझाता है लेकिन योग में हम केवल इसे प्राण कहते हैं मतलब प्राण वायू वो अंदर आती है और अंदर से शरीर को साफ करके बाहर चली आती है जब भी हमारे शरीर में प्राण वायू मतलब की वायू कम हो तो बहुत सारी शरीरिक तकलीफें आती है जैसे जोडों में दर्द, कमर में दर्द, खाना अच्छे से नहीं पचना सांसों का फुल ना, अच्छे से विचार नहीं कर बाना, अच्छे से सोच नहीं बाना, कन्फ्यूज रहना और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि केवल प्राणों की कमी के बज़ा से चक्कर आ जाता है किसी को, या वो बिहोशो कर गिर जाता है, मुर्चित हो जाता है है ना, हैड़क की प्रावलम जिनको होती है, वो वायू तत्यों की कमी के बज़ा से ही होती है तो आईए समझते हैं वायू तत्यों को हमारे शरीर में और हमारे आध्यात्मिक शरीर में कैसे बढ़ाएं जिससे हमारे अंदर वायू की शक्ति बनी रहेगी सबसे पहले वायू मुद्द्रा को हम कैसे बनाते हैं ये समाज लेते हैं इसके बाद वायो मुद्रा से जुड़े और तथ्धियों को मैं बताओंगा जो लोग हीलर है, जो लोगों को हील करते है हरेखी के द्वारा, प्रानिक हीलिंग के द्वारा, लामा फेरा के द्वारा, इंजरेंग के द्वारा उन सब को यह धियानना बहुत जरूरी है धियार रखना बहुत जरूरी है कि जब इस तरह की प्रॉब्लम्स को हील करें तो पिशन को बायू मुद्रा का बहुत जरूर करें इससे लिंग बहुत फास्ट हो जाएगी यानि कि आप यहां से इतना डालेंगे और महां वो उतना फलेगा यह बिलकुल वैसे ही बारिश के मौसा में थोड़े से बीज डालने से बहुत सारे पौधे निकलाते हैं है ना तो आएए समझते हैं वायू मुद्रा को कैसे बनाएंगे अपनी हतेली में जो आपकी तरजनी होती है इंडेक्स फिंगर को इस तरह से मूड़ लेंगे मूड़ गया और फिर अपनी अंगुस्ठा से जिससे हम अंगुठा कहते हैं इस तरह से हम दबा देंगे और ये बन गया आपका वायू मुद्रा ध्यान रखना बहुत गहरी बात है ये इस तरह से मूड़ेगा पूरा फोल्ड हो जाएगा उंगली पूरा ऐसे फोल्ड हो जाएगा और इसको अंगुठा छेपा लेगा अंगुठे में होता है अगनी तत्व तरजनी में होती है वायू तत्व बाकियों के बारे में भी हमें पता है और हम अपने वायू तत्व को अगनी तत्व से ऐसे दबा देंगे और जैसे ही हम इस मुद्रा को बनाएंगे हमारे श्रीर में अपने आप प्राणो प्राण ब चाहे तो अनुलोम विलोम कर लें, चाहे तो ब्रामरी कर लें, तो हम कोई भी प्राणायाम करेंगे, तो इसका मतलब यह है कि उस प्राणायाम की महिमा को, उस प्राणायाम के फायदे को हम छे गुना कर देंगे, चार गुना नहीं, छे गुना कर देंगे, हमारे श्रीम प्र प्रण एकदम से बढ़ने शुरू हो जाएंगे नाडियों में कोशिकाओं में वायू मतलब ऑक्सिजन प्रण बढ़ने शुरू हो जाएंगे और इससे क्या-क्या फायदे होंगे सबसे पहले तो आध्यात्मिक फायदे को जान देजिए जो आपको तुरंत उपर की तरह आपके अंदर एक मिठली आ जाएगी एक तरह की खुमारी आ जाएगी जिसे बहुत आनंदा थार्या अध्यात्मिक उरजा अध्यात्मिक हाई बोलते हैं इसे वो मिल जाएगा अब किस तरह के कस्ट में फैदे मिलेंगे जने के पीट में गैस बहुत बनता है उन्हें तु वहाँ पेन रहे गई रहेगा, जिनको आँखों में जरन रहती है, शान्त होना शुरू हो जाएगा, हड़ियों से जिनकी आवाज आती है, जुएंट से आवाज कट कट की आवाज आती है, वही वहाँ आ जाना, भर जाना, बैलेंस बिगड़ जाना, खुन की गमी जिलनों को हो रही है, एनीमिया जिसे कहते हैं, खुन की कमी की प्रॉब्लम है, प्राणों, आपके खुन में, ब्लड में जब प्राण भरने शुरू होता है, अगर आप थोड़ा सा विग्यान, human biology को समझेंगे, तो आपको समझ में आगा, जब हम सांस लेते हैं, तो खुन के जरीए ह हर कोने में जाता है, तो प्राणों के बढ़ने से खुन की कमी की समस्या भी ठीक होने लग जाएगी, शरीर के blood platelets अच्छे होने लग जाएगे, बढ़ने लग जाएगे, ये फायदे होंगे, चहरा glow करेगा, खुन साफ होने से, खुन को अच्छा होने से, चहरा glow करेगा, क बढ़न नहीं जाएगा आपके शरीर में, वो बैलन्स हो जाएगा, हाँ, तो इसके कई बार ऐसा होता है कि वायू की अधिकता हो जाता है, तो जब हम ये प्रणायम करेंगे, तो वो बैलन्स होने के वज़ा से, चहरा ड्राई हो जाता है, स्किन ड्राई होने लग जाती है ग्लाइकोजन जो केमिकल होता है इसकिन में जिसकी विरसे यूथ, यौवन बना रहता है आपके तवचा में, वो बैलन्स होगा प्राणों के बैलन्स होने से, थोड़ा बजन उठाने से कंधों में दर्द, कलाई में दर्द, घुट्रों में दर्द, ये सारी चीज़ें इ थकता मन है, थकता आपका दिमाग है, आपका दिमाग समझता है कि आपको थकान का संसेशन दें, थकान वाला आदेश दें, आपको बताएं कि आपके दिमाग को मालम है कि शरीर में अगर कमी है, शरीर अगर खराब हो रहा है, घिस रहा है तो थकाने वाला वो सिगनल देना शुरू कर देगा तो दिमाग ठकता है क्यों ठकता है जब प्राणव की कमी होनी शुरू होती है बाईयों की कमी शुरू होती है तो चक्कर आना थकान लगना थोड़े से काम करके थकान लगना मूड का फ्लिकर होना बार बार मूड चेंज होना चेड़ा हाट आना परिशान ह वेला के तो कभी भीी एक और सा रहे हैं कि फ्रॉस्टेशन आ रहे हैं बही काम झोड कर से का मन आ रहा है यो मुध बना नहीं है यो सके तो गहरी-गहरी सानस लिए यूरिशे म सांस लेंगे अन लुट्फ тीन उंगले निय्चे तक का जो आपका मसल्स होता है नीचे तक सांस जो सबसे नीचे तक जहां तक सांस लेकर जा सकते हैं तुरंत मन शानतोंगा तुरंत आराम मिलेगा तुरंत फ्रस्टरेशन से बाहर आओगे किच्च चडाट से बाहर आओगे जो अजीब से किच-किच लग रही है अंदर में अपने आपको ही फोड के बाहर निकल जाने का मन कर रहा है कहीं भाग जाने का मन कर रहा है आपिस में चेयर में बैठने का मन नहीं कर रहा है अपने ही अच्छे लोगों से बात करके भी इरिटेशन हो रहा है उस कंडिशन में समझ जाना वायू कम है और प्राण वायू की अवशकता है मेटाबोलिजम बहुत अच्छा करता है हाजमा आपका जो डाजिस्टिंग सिस्टेम है उसको दुरुस्त करता है कई लोग होते हैं कि पेट में बहुत गयास बन रहा है तो क्या है यह वायू की अधिकता है मतलब प्राण वायू सहीं से आ करके सहीं से बाहर नहीं गया है रुख गया है तो उसे भी बैलन्स करने के लिए आपको यह करना होगा तो हाजमा दुरुस्त करेगा इम्यून पाउर को अच्छा करेगा सर्वाइकल पेन में सबसे ज़्यादा काम आएगा यह आपको सर्वाइकल पेन जिनको हो रहा है मान के चलो कि वायू की अधिकता हो गई है वायू की अधिकता कभी भी अच्छे नहीं होती यह मत सोचेगा कि जित्रों वायू अंदर भार ले होता बहतर है नहीं गुबारे में भी एक सीमा तक वायू भारेंगे तो गुबारा बहुत अच्छे से फूलेगा खेलेगा सैकल के गाड़ी के वायू जब बलकुल सही होगी जैसे मेरी गाड़ी में 35 points वायू डालना होता है बाइक में किसी में 40 किसी में फुटबाल में भी अगर सही से वायू डाली होगी तब फुटबाल सबसे अच्छा खेला जाएगा सबसे दुरूस तक खेला जाएगा कब होने से performance अच्छी नहीं जाएगा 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 तो वायू को balance करने के लिए हम यह करते हैं अब आपको ये भी तो जानना है कि किसे कब कर सकते हैं कहां कर सकते हैं किया इसके precautions हैं बहुत अच्छी बात बोल रहा हैं बच्छेकि बागी तद्वों के लिए जब हम practice करते हैं अगी दत जलत धंट प्रित्वीत अब प्रेटिस कडें टो कुछ प्रिकॉशन होते हैं। इसके लिए कोई प्रिकॉशन नहीं है। इसको कभी भी बैठ के कर सकते हैं। किसी का इंतिजार कर रहे हैं। मुद्रा बना तरके बैढ़ गए, कहीं जा रहे हैं बस में ट्रेवल कर रहे हैं? बना लिया, आप पैदल चल रहे हैं, पैदल चलने के टाम ना बनाएं, इस थिर हो तब श्रीड़ रगे चल रहे हैं तो उसका फैदा नहीं मिलेगा बना लिया, अच्छी बात हैं लेकिन फाइदा नहीं मिलेगा आप खड़े हैं विचार कर रहे हैं विचार हो से आप मुक्ति पाना चाहते हैं मुद्रा बना लिया हाथ में रख लिया और जब खड़े हो गए सीधे खड़े हो गए इस तरह से कर सकते हैं आप सबसे ज़्यादा जैसे कि मैंने बता है प्रणायाम के समय करेंगे तो इसके छे गुना फैदे आपको मिलेंगे पेट भरा हो चाहे पेट खाली हो सो के उठे हो सो के सो नहीं हो नीन पूरी नहीं हो कुछ भी कैसी भी अवस्ता में हम इसे कर सकते हैं महिलाएं भी अपने हर दिन में इसे कर सकती हैं कभी भी इसको प्रयोग किया जा सकता है तो वायू तत्यों को हमेरे श्री में बैलन्स करने के लिए हमें ये वायू मुद्रा कभी भी हम प्रयोग कर सकते हैं यह सबसे आसान मुद्रा है, सबसे सहच है, बाकी मुद्राओं के बारे में भी मैं बताऊंगा, आपको समझभायाईगा बहुत अच्छे से, है ना? एक confusion और होता है कि क्या दिन में करना है रात में करना है इसे दिन और रात कभी भी कर सकते हैं योगी जो रात को अक्सर 11 बारा बचे के बाद साधनाय करते हैं तो वो भी इसे करते हैं ये था वायो मुद्रा इस वायो मुद्रा को आप समझ चुके हैं और इसके बाद आपको बाकी पांचे मुद्रा को समझेंगे और इन सरे पांचे मुद्राओं को समझने के बाद आपको समझ में आगा कि कैसे योग और साधना और हीलिंग में इसका इस्तमाल करना है ये आप झाल झाल